आप सुन रहे हैं Krity द्वारा प्रस्तुत पुस्तक Chandrakanta, जिसके लेखक हैं Devaki Nandan Khatri और कथावाचक हैं Harsh Bhatt. अध्याय दो, Bayaan एक। इस आदमी को सभी ने देखा मगर हैरान थे कि ये कौन है, कैसे आया और क्या कह गया। तेज सिंह ने ज़ोर से पुकार के कहा, आप लोग चुप रहें। मुझको मालूम हो गया है कि ये सब अय्यारी हुई है। असल में कुमारी और चपला दोनों जीती हैं। ये लाशें उन लोगों की नहीं है। तेज सिंह की बात से सब चौंक पड़े और एकदम सन्नाटा हो गया। सभी ने रोना धोना छोड़ दिया और तेज सिंह के मुँह की तरफ़ देखने लगे। महारानी दौड़ी हुई उनके पास आई और बोली, बेटा जल्दी बताओ ये क्या मामला है? तुम कैसे कहते हो कि Chandrakanta जीती है? ये कौन था जो एकाएक महल में घुस आया? तेज सिंह ने कहा, ये तो मुझे मालूम नहीं कि ये कौन था, मगर इतना पता लग गया कि Chandrakanta और चपला को शिवदत्त के यार चुरा ले गए हैं और ये बनावटी लाश यहाँ रख गए हैं, जिससे सब कोई जाने कि वे मर गई और खोज न करें। महाराज ने पूछा, ये कैसे मालूम कि लाश बनावटी है? तेज सिंह ने जवाब दिया, ये कोई बड़ी बात नहीं है, लाश के पास चलिए, मैं अभी बतला देता हूँ। ये सुनकर महाराज तेज सिंह के साथ लाश के पास पहुँचे। महारानी भी गई। तेज सिंह ने अपनी कमर से खंजर निकालकर चपला की लाश की टांग काट ली और महाराज को दिखलाकर बोले, देखिए, इसमें कहीं हड्डी नहीं है। महाराज ने गौर से देखकर कहा, ठीक है, बनावटी लाश है। इसके पीछे Chandrakanta की लाश को भी इसी तरह देखा, उसमें भी हड्डी नहीं पाई। अब सभी को मालूम हो गया कि अय्यारी की गई है। महाराज बोले, अच्छा, ये तो मालूम हुआ कि Chandrakanta जीती है, मगर दुश्मनों के हाथ पड़ गई, इसका गम क्या कम है? तेज सिंह बोले, कोई हर्ज नहीं, अब तो जो होना था हो चुका, मैं Chandrakanta और चपला को खोज निकालूँगा। तेज सिंह के समझाने से सभी को कुछ ढांढस बंधा, मगर कुमार वीरेंद्र सिंह अभी तक बदहोशो हवास पड़े थे। उनको इन सब बातों की कुछ खबर नहीं थी। अब महाराज को ये फिक्र हुई कि कुमार को होशियार करना चाहिए। वैद बुलाए गए। सभी ने बहुत सी तरकीबें की, मगर कुमार को होश न आया। तेज सिंह भी अपनी तरकीब करके हैरान हो गए, मगर कोई फायदा न हुआ। ये देख महाराज बहुत घबराए और तेज सिंह से बोले, अब क्या करना चाहिए? बहुत देर गौर करने के बाद तेज सिंह ने कहा कि कुमार को उठवा के उनके रहने के कमरे में भेज देना चाहिए, वहीं अकेले में मैं इनका इलाज करूँगा। ये सुन महाराज ने उन्हें खुद उठाना चाहा, मगर तेज सिंह ने कुमार को गोद में ले लिया और उनके रहने वाले कमरे में चले गए। महाराज भी संग गए। तेज सिंह ने कहा, आप साथ ना आइए, ये अकेले ही में अच्छे होंगे। महाराज उसी जगह ठहर गए। तेज सिंह कुमार को लिए उनके कमरे में पहुँचे और चारपाई पर लिटा दिया। चारों तरफ से दरवाजे बंद कर दिए और उनके कान के पास मुँह लगाकर बोलने लगे।
Chandrakanta मरी नहीं, जीती है। वो देखो, महाराज शिवदत्त के अय्यारों से लिए जाते हैं। जल्दी दौड़ो, छीनो, नहीं तो बस ले ही जाएँगे। क्या इसी को वीरता कहते हैं? छी! Chandrakanta को दुश्मन लिए जाएँ और आप देख कर भी कुछ ना बोले। राम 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 राम। इतनी आवाज़ कान में पड़ते ही कुमार ने आँखें खोल दी और घबरा कर बोले, हैं? कौन लिए जाता है? कहाँ है Chandrakanta? ये कहकर इधर उधर देखने लगे। देखा तो तेज सिंह बैठे हैं। पूछा, अभी कौन कह रहा था कि Chandrakanta जीती है और उसको दुश्मन लिए जा रहे हैं? तेज सिंह ने कहा, मैं कहता था और सच कह रहा था। कुमारी जीती है, मगर दुश्मन उनको चुरा ले गए हैं और उनकी जगह नकली लाश रखकर इधर उधर रंग फैला दिया है, जिससे लोग कुमारी को मरी जानकर पीछा और खोज ना करे। कुमार ने कहा, तुम हमें धोखा देते हो। हम कैसे जान लें कि ये लाश नकली है? तेज सिंह ने कहा, मैं अभी आपको यकीन करा देता हूँ। ये कहकर कमरे का दरवाज़ा खोला। देखा कि महाराज खड़े हैं, आँखों से आँसू जारी है। तेज सिंह को देखते ही पूछा, क्या हाल है? जवाब दिया, अच्छे हैं, होश में आ गए। चलिए, देखिए। ये सुन महाराज अंदर गए। उन्हें देखते ही कुमार उठ खड़े हुए। महाराज ने गले से लगा लिया और पूछा, मिजाज कैसा है? कुमार ने कहा अच्छा है। कई लौंडिया भी उस जगह आई जिसको कुमार का हाल लेने के लिए महारानी ने भेजा था। एक लौंडी से तेज सिंह ने कहा, दोनों लाशों में से जो टुकड़े हाथ पैर के मैंने काटे हैं, उन्हें ले आ। ये सुन लौंडी दौड़ी गई और वे टुकड़े ले आई। तेज सिंह ने कुमार को दिखलाकर कहा, देखिए, ये बनावटी लाश है या नहीं? इनमें हड्डी कहाँ है? कुमार ने देखकर कहा, ठीक है, मगर उन लोगों ने बड़ी बदमाशी की। तेज सिंह ने कहा, खैर, जो होना था हो गया, देखिए अब हम क्या करते हैं। सवेरा हो गया। महाराज कुमार और तेज सिंह बैठे बातें कर रहे थे कि हरदयाल सिंह ने पहुंचकर महाराज को सलाम किया। उन्होंने बैठने का इशारा किया। दीवान साहब बैठ गए और सभी को वहाँ से हट जाने के लिए हुक्म दिया। जब निराला हो गया, हरदयाल सिंह ने तेज सिंह से पूछा, मैंने सुना है कि वो बनावटी लाश थी जिसको सभी ने कुमारी की लाश समझा था? तेज सिंह ने कहा, जी हाँ, ठीक बात है। और तब बिल्कुल हाल समझाया। इसके बाद दीवान साहब ने कहा, और गजब देखिए, कुमारी के मरने की खबर सुनकर सब परेशान थे। सरकारी नौकरों में से जिन लोगों ने ये खबर सुनी, दौड़े हुए महल के दरवाजे पर रोते चिल्लाते चले गए। उधर जहाँ यार लोग कैद थे, पहरा कम रह गया और पहरे वालों को जख्मी कर अपनी तरफ़ से सब अय्यारों को जो कैद थे, छुड़ा ले गए।
ये खबर सुनकर तेज सिंह कुमार और महाराज सन्न हो गए। कुमार ने कहा, बड़ी मुश्किल में पड़ गए। अब कोई भी अय्यार उनका हमारे यहाँ ना रहा। सब छूट गए। कुमारी और चपला को ले गए। ये तो गजब ही किया। अब बर्दाश्त नहीं होता। हम आज ही कूच करेंगे और दुश्मनों से इनका बदला लेंगे। ये बात कह ही रहे थे कि एक चौबदार ने आकर अर्ज़ किया कि लड़ाई की खबर लेकर एक जासूस आया है। दरवाजे पर हाजिर है। उसके बारे में क्या हुक्म है? हरदयाल सिंह ने कहा, इसी जगह हाजिरी करो। जासूस लाया गया। उसने कहा, दुश्मनों को रोकने के लिए यहाँ से मुसलमानी फौज भेज दी गई थी। उसके पहुँचने तक दुश्मन चार कोस और आगे बढ़ाए हैं। मुकाबले के वक्त ये लोग भागने लगे। ये हाल देखकर तोप खाने वाले ने पीछे से बाढ़ मारी, जिससे करीब चौथाई आदमी मारे गए। फिर भागने का हौसला न पड़ा और खुद लड़े। यहाँ तक कि हज़ार दुश्मनों को काट गिराया, लेकिन वो फौज भी तमाम हो चली। अगर फ़ौरन मदद न भेजी जाएगी तो तोप खाने वाले भी मारे जाएँगे। ये सुनते ही कुमार ने दीवान हरदयाल सिंह को हुक्म दिया, पाँच हज़ार फौज जल्दी मदद पर भेज दी जाए और वहाँ पर हमारे लिए भी खेमा रवाना करो। दोपहर को हम भी उस तरफ़ कूच करेंगे। हरदयाल सिंह फौज भेजने के लिए चले गए। महाराज ने कुमार से कहा, हम भी तुम्हारे साथ चलेंगे। कुमार ने कहा, ऐसी जल्दी क्या है? आप यहाँ रहें, राज्य का काम देखें, मैं जाता हूँ। जरा देखूँ तो राजा शिवदत्त कितनी बहादुरी रखता है। अभी आपको तकलीफ़ करने की कुछ ज़रूरत नहीं है। थोड़ी देर तक बातचीत होने के बाद महाराज उठकर महल में चले गए। कुमार और तेज सिंह भी स्नान और संध्या पूजा की फ़िक्र में उठे। सबसे पहले तेज सिंह ने छुट्टी पाई और मुनादी वाले को बुलाकर हुक्म दिया कि तू तमाम शहर में इस बात की मुनादी करा कि दंतार बीर का जिसको इष्ट हो, वो तेज सिंह के पास हाजिर हो। बामुजिब हुक्म के मुनादी वाला मुनादी करने चला गया। सभी को ताज्जुब हुआ कि तेज सिंह ने ये क्या मुनादी करवाई है।